गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन चिल्ड्रन आज मैं आपको च लिखने का अभ्यास कराऊँगी। आज हम च लिखेंगे। आपको पता है बच्चों, च से कौन कौन से शब्द होते हैं? च से चम्मच, च से चूहा, च से चाबी, च से चरखा। तो बच्चों, अब हम च लिखने का अभ्यास करेंगे। तो चलो बच्चों, शुरू करते हैं। बच्चों, सबसे पहले आप देखो आपकी हिंदी की नोटबुक में one two three four five lines हैं। आपने रेड लाइंस ऊपर वाली और लास्ट वाली लाइन को छोड़ देना है, यानी ये आपकी फ्रेंड्स नहीं है, ये कट कर देनी है आपने, ठीक है? इन इन पे आपने कोई काम नहीं करना है। जो बीच की ब्लैक लाइंस हैं वन टू थ्री आपको इनका यूज़ करना है। तो सबसे पहले आपने कैप लगानी है, ओके? यानी स्लीपिंग रेखा खींचनी है। उसके बाद आपने एक छोटी सी स्लीपिंग रेखा खींचनी है। Then आपने स्लीपिंग रेखा छोटी सी खींचने के बाद एक कर्व बनाना है ऐसे करके। Then curve बनाने के बाद आपने स्टैंडिंग लाइन से उसको कवर कर देना है। उसके साथ स्टैंडिंग लाइन खींच देनी है। लाइक like this सबसे पहले आपने कैप लगाई, यानी स्लीपिंग रेखा। Then छोटी सी स्लीपिंग रेखा लगाई, फिर आपने कर्व बनाया, फिर उसके साथ आपने एक स्टैंडिंग लाइन खींच दी। च बन गया आपका, च से चम्मच। लुक बच्चों, सबसे पहले आपने कैप लगाई, उसके बाद आपने एक स्लीपिंग रेखा खींची छोटी सी, फिर आपने एक कर्व बनाया ऐसे करके, फिर आपने स्टैंडिंग लाइन खींच दी ऐसे। सी बच्चों, ऐसे ऐसे ऐसे। चा से चाबी।
सी बच्चों, ऐसे करके आपने फिर कर्व बनाना है। फिर आपने इस च को स्टैंडिंग लाइन दे देनी है, ऐसे, लाइक this, ऐसे। तो बच्चों, आज आपने च लिखने का अभ्यास किया। अब आप अपनी हिंदी की नोटबुक में च लिखने का अभ्यास करेंगे। Okay children, thank you.